Friend welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे सन नॉलेज कंपनी हायर कर रही है हेल्थ प्रोसेस के लिए, यूएस हेल्थ प्रोसेस के लिए। तो क्या Eligibility है, क्या वर्किंग डेज है, क्या वर्किंग आवर्स है, क्या वीक ऑफ डेज है, क्या सैलरी है, क्या सैलरी रेट है, मैं टोटल इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो मेरी इस वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक वॉच कीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि किस प्रकार आप सन नॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं। वो हायर कर रही है यूएसए हेल्थ प्रोसेस के लिए। तो वैसे कैंडिडेट जिनकी ग्रेजुएट कंप्लीट हो चुकी है, पोस्ट ग्रेजुएट कंप्लीट हो चुकी है, वो अप्लाई कर सकता है। अब मैं बात करता हूँ जॉब डिस्क्रिप्शन का। तो यहाँ पे जो जॉब डिस्क्रिप्शन दिया गया है, resolve the customer queries, customer के प्रॉब्लम को सॉल्ट सॉल्ट आउट करना, excellent communication skill in English, English में अच्छा नॉलेज होना, मतलब इंग्लिश फ्लुएंसी होना, willing to work in US shift, और यूएस शिफ्ट में जो यूएस का शिफ्ट है, मतलब जो नाइट शिफ्ट है, उसमें विलिंग मतलब एग्री होना काम करने के लिए, ability to work in a team, काम टीम के साथ काम करने के लिए साझेदारी होना, टेक इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी जिम्मेदारी खूब लेना, हार्ड वर्किंग, कंपनी के प्रति या अपने प्रति काम के प्रति हार्ड वर्क करना। जॉब लोकेशन जो है वो सेक्टर फाइव कोलकाता है। कंपनी का एड्रेस जो है मैं स्क्रीन पे फ्लैश कर दे रहा हूँ। शिफ्टिंग टाइम जो बताया गया है नाइट शिफ्ट साढ़े पाँच बजे शाम से लेके कभी भी ये कंपनी आपको दे सकती है। फाइव ही डेज वर्किंग है। वर्किंग डेज की बात कर ले तो फाइव ही डेज वर्क करना है। बेनिफिट क्या है, वर्किंग इंटरनेशनल प्रोसेस, आप एक इंटरनेशनल प्रोसेस में जॉब कर रहे हो जहां आपको फाइव डेज ही वर्क करना है, दो दिन आपको छुट्टी मिलेगी। वीक ऑफ डेज की बात कर ले तो अट्रैक्टिव अलाउंसेस एंड बोनस, बोनस भी आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है, प्लस अलाउंसेस भी कंपनी प्रोवाइड कर रही है। ड्रॉप फैसिलिटी अवेलेबल, कंपनी के द्वारा आपको ड्रॉप फैसिलिटी भी दिया जा रहा है। और मैं आपको बताना चाहूँगा perk and benefit, perk and benefit are as per the company, as per the industry standard. और तो यहाँ पे जो ये है कंपनी का एचआर का नंबर है वो भी मैं डिस्क्लोज कर दे रहा हूँ। यहाँ पे आप यहाँ पे डायरेक्ट कॉल करके भी इंटरव्यू के लिए आ सकते हैं या फिर डायरेक्ट भी इंटरव्यू के लिए आ सकते हैं। तो फिलहाल जो मैं इस वीडियो के थ्रू बताना चाहता हूँ कि सन नॉलेज कंपनी हायर कर रही है यूएसए हेल्थ प्रोसेस के लिए, यानी यूएसए हेल्थ, हेल्थ सर्विस के लिए। तो वैसे कैंडिडेट जो कि अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। एचआर का नंबर मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, या फिर डायरेक्ट जो है आप वॉकिंग इंटरव्यू के थ्रू आ सकते हैं। किसी भी तरह का कोई रेफरेंस आईडी की ज़रूरत नहीं है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ दिल से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।